हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, कंपेयर करने वाले हैं HT Bolt को Ms Bolt से on the basis of some important points like strength, material composition, corrosion resistance, cost and applications. तो इन पांचों पॉइंट के बेसिस पे हम कंपेयर करने वाले हैं दोनों को, एमएस और HT Bolt को। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने ये बताया है कि HT Bolt के हेड के ऊपर में लिखे हुए जो नंबर होते हैं, जैसे कि 8.8, और इन सब का क्या मतलब होता है। अगर आपको वो वीडियो देखनी है, उसके बारे में जानकारी लेना है, तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहली बात, HT का मतलब होता है हाई टेंसाइल बोल्ट्स, जबकि MS का मतलब होता है माइल्ड स्टील बोल्ट्स। तो सबसे पहला पॉइंट है on the basis of strength. अगर हम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो जो हमारा HT Bolt होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है Ms Bolt से, यानी कि HT Bolt जो होता है वो हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है उसका, है ना, और उसे डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो विथ स्टैंड कर सके, यानी कि झेल सके हैवी लोड को, हाई स्ट्रेस को। सेकेंड पॉइंट है on the basis of material composition. अगर हम मटेरियल कंपोजिशन की बात करें तो जो HT bolts होता है वो एलॉय स्टील से मिलकर बना होता है। एलॉय स्टील अलग अलग ग्रेड्स के होते हैं, तो एक स्पेसिफिक कंपोजिशन तो आपको बता पाना मुश्किल है क्योंकि बहुत सारे डिफरेंट ग्रेड्स के HT bolts होते हैं। लेकिन मैं आपको इतना बता सकता हूं कि जो HT bolts होते हैं उसमें क्रोमियम, मॉलिब्डेनम जैसे कि एलॉइंग एलिमेंट्स जो है उन्हें ऐड किया जाता है आयरन के साथ में। और वैसे ही जैसे कि हम जानते हैं, माइल्ड स्टील का मतलब होता है आयरन और स्मॉल अमाउंट में उसमें कार्बन रहता है। ये होता है सिर्फ Ms Bolt का कंपोजिशन। यानी कि जो हमारा HT Bolt है, यानी कि हाई टेंसाइल बोल्ट है, वो आपका एलॉय एलिमेंट है, है ना, स्टील का एलॉय है। जबकि Ms Bolt यानी कि वो किसी का एलॉय नहीं है, वो सिंपली एमएस है, यानी कि सिंपली माइल्ड स्टील है। नेक्स्ट पॉइंट है on the basis of corrosion resistance. तो जो हमारे HT Bolt होते हैं वो हाई रेजिस्टेंस ऑफर करते हैं अगेंस्ट कोरोजन, क्योंकि इसकी जो कंपोजिशंस होती है ये एक एलॉय कंपोजिशन होता है, जिसकी वजह से इसे आप आउटडोर में और कोरोसिव इन्वायरमेंट में ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इस पर ज़्यादा जल्दी से कोरोजन नहीं होता है, बहुत अच्छी रेजिस्टेंस होती है इसकी कोरोजन के अगेंस्ट। वहीं अगर हम Ms Bolt की बात करें तो इसकी कोरोसिव रेजिस्टेंस नहीं होती है, यानी कि बहुत जल्दी से इसका कोरोजन हो जाता है। अगर आपको इसको कोरोजन से बचाना है तो इसे कुछ ट्रीटमेंट आपको देना पड़ेगा, जैसे कि किसी एडिशनल कोटिंग को आपको अप्लाई करना पड़ेगा उसके सरफेस पर।
नेक्स्ट पॉइंट है on the basis of cost. अगर हम कॉस्ट की बात करते हैं, जो HT bolts होता है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, यानी कि ज़्यादा कॉस्टली होता है as compare to MS bolt, क्योंकि HT bolt का जो मटेरियल क्वालिटी है वो सुपीरियर होता है, प्लस उसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो होता है वो भी थोड़ा सा कॉस्टली होता है। इसकी वजह से आपको HT bolt जो है वो ज़्यादा कॉस्टली पड़ते हैं या फिर एक्सपेंसिव होते हैं as compare to MS bolt. Next point है एप्लीकेशंस। तो HT bolt को कॉमनली यूज़ किया जाता है स्ट्रक्चरल और इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस के लिए, जहां पर हाई स्ट्रेंथ और हाई ड्यूरेबिलिटी की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि construction of bridges and machineries. जबकि Ms Bolt को ऐसी जगह पर यूज़ किया जाता है जहां पर कम स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट्स हो, मींस लाइटर ड्यूटी एप्लीकेशंस के लिए Ms Bolt का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि हायर ड्यूटी एप्लीकेशंस के लिए HT bolts को यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी एक कंपैरिजन। I hope ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।